ओम सिरी गनी सायनम दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 18 मई गुरुबार के रासी फल के बारे में की यह दिन मेश रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान देना होगा इनकी लव-लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग उसे रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंच सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए गुरुवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों आज आपके मित्रों का आपको भरपूर शयोग प्राप्थ होगा जो आपको काफी शकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए काफी प्रुत्साहित करेंगे दोस्तो आपको अपने कर छित्र में आज कई कारों के लिए अधिक अनुकूलता महसूस होगी दोस्तो आज का दिन आर्थिक दरश्टी कौन से आपके लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो आपकी आर्थिक इस्तिती में काफी अनुकूल बदलाव आएंगे और आपके वेविसाय में विवरत दी होगी आमंदनी के स्रोत में इजाफा होगा और आप आर्थिक तोर पर आज अच्छा सामानजस बना कर रख पाएंगे दोस्तो आपकी मुलाकात अपने मामा और मौशी के परिवार से आज हो सकती है जिन से मिन कर आपको काफी खुसी होगी और वे आपके किसी काम में काफी मदद भी करेंगे जा दोस्तो साथिसाथ धर्मिक क्रिया कलापों में विविरत दी होगी और आप उनके ऊपर खर्च भी प्रियास करने में आपको सफलता मिलेगी यदि आप कारे छित्र में अपनी मेहनत जारी रखते हैं तो उसका सुबभल आपको अवस्य ही प्राप्त होगा दोस्तो यह आप मान कर चलिए कि आज का समय पूर्ण रूप से आप के लिए हैं बस आपको अपना अच्छा प्रद सकें और इसी कारण आपका मनोबल भी बढ़ेगा जिसके कारण आप काफी उत्सा में रहेंगे और अपनी उर्जा के बल पर आप हर चिनोतियों का डट कर सामना भी करेंगे और उस पर आपको सफलता भी प्राप्त होगी जिससे आपकी खुसी दूग नहीं हो जाएगी और आपका दिन काफी आनंद में बीतेगा दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता हैं दोस्तो आपके लिए आवशक होगा कि आप किसी भी निर्णे को लेने से पहले अपना पूरा समयले और सोच समझ कर ही समस्याओं का हल निकाले और समस्य को हल करने के लिए प्रियाप्त संसादनों को जुटाएं दोस्तो परिवारिक जीवन में आज चिंताओं की व्रद्धी हो सकती हैं यदि आप सब को साथ लेकर चलेंगे तो समस्याइं धीरे-धीरे काबू में आ जाएंगी या दोस्तो साती सात पैसे के लेंदेन में भी आज आपको सावदानी रखना आती आवसक हैं तता किसी भी अन्य व्यक्ति को धन देना नुकसाम दायक हो सकता है इस दिन मानसिक असांती तता तनाव पूर्ण इस्तितियां जादा हो सकती हैं इसलिए किसी भी तरह का ठोस निर्ण लेने से पहले आपको कई बार सोच विचार आवस से ही कर लेना होगा यह आपके लिए काफी फाइदेबंद साबित होगा दोस्तों साती सात क्रोध पर नियंतन एम वानी पर आपको आज सैयम रखनी की अति आवसकता है अन्य था विवाद की इस्तितियां बन सकती हैं परिवार का माहौल आपके अनुकूल रहेगा ल समझोतों के लिए तैयार रहना होगा अन्य था इस्तिती आपके नियंतन से बहार हो सकती हैं आपको परिवार के लोगों के साथ धन संबंदित समस्याओं को भी सुलजाना होगा और अपनी और से अधिक से अधिक योगदान करने के लिए भी तैयार रहना होगा दोस्तों स पातिसात उच्च सिक्षा के लिए प्रियासरत लोगों को भी अभी थोड़ा प्रियास और जारी रखना होगा तथा प्रितिक्षा करनी होगी कौँकि फिलाल उनके लिए अधिक अच्छा आफसर दिखाई नहीं दे रहां लेकिन आपको हिम्मत हारने की बिलकुल भी आवश करना चाते हैं तो कर सकते हैं या फिर अपने मन की बात शेयर करना चाते हैं तो वह भी कर सकते हैं इसके लिए समय काफी अनुकूल हैं दोस्तों आज आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत होंगे आपसी संबंदों में घनिश्टता आपको एक नई इस्पूर्ती प्रदा जीवन साती का भी आज आपको पूरा शहयोग प्राप्त होगा साती सात विवायत जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो वैवसाय धंदे में आज आर्थिक लाब और नोकरी में तरक्की के अनेको योग बन रहे हैं ग्रहनक शत्रों के अनुकूल रहने से आस्मिक धनलाब के भी आज अनेको योग बन रहे हैं दोस्तो आपको पैसे के लेंदेन में भी अधिक फाइदा होगा रुक हुए सभी कर रहे आज आपके पूर्ण होंगे और धनलाब की आज अच्छी इस्तिती रहेगी जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों वैपार विस्तार की आज आज आप नहीं योजने बनेंगे वैपार को लेकर भी आज पर जा सकते हैं जो आपके लिए काफी लाबदाएक साबित होंगी दोस्तों साती साथ आज आप प्रॉपर्टी में भी निवेस कर सकते हैं जो भविस्य में चलकर आपके लिए काफी लाबदाएक साबित होंगे नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो बुद्धिमानी से आप उरजा सक्ती का प्रियोग करें ताकि आपको सारेरिक रूप से कोई परिसानी ना हो और आपका जीवन काफी खुस में बना रहे दोस्तो साति सात यदि आप उम्र दराज हैं तो संभव है कि आज आपको कुछ सेयत के मामलों में अधिक नियमित होने की आवशक्ता पढ़ सकती है जिससे आज आपको कुछ योगासनों का भी सहारा लेना पढ़ सकता है और साति सात आपको अपने खानपान पर भी विशेश रूप से ध्यान देने की आवशक्ता पढ़ सकती है दोस्तो साति सात अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश रूपाय क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निरवत्र होने के बाद दो केले लें इसके बाद आप इन दो केलों पर हल्दी से स्वास्तिक बनाकर भगवान श्री हरी विशनुजी का इसमना करते हुए किसी भी गाय को खिला दे और मनी मन अपनी मनों काम नहीं मागें या दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही भगवान श्री हरी विशनुजी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके सभी कार रहें भगवान श्री हरी विशनुजी का शिरवाद से बहुत यासानी से बनने लगेंगे दोस्तों भगवान श्री हरी विशनुजी का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट से बोक्स में जैस श्री हरी विशनुज अवस्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद